जो के मैं अपनी गाड़ी में करने वाला हूँ गाड़ी के जो टायर होता है उसमें थोड़ी सी मोडिफिकेशन और आप भी अपनी गाड़ी में इसे कर सकते हो बहुती आसानी से तो दोस्तों सबसे पहले टायर और रिम को क्लीन करना है तो उसके लिए मैंने एक कपड़े दोने का ब्रूस लिया है और पानी में थोड़ा सा सर्फ एक्सल डाला है पहले मैं इसको अच्छे से मिला लूँगा सर्फ को पानी में और उसके बाद फिर टायर को क्लीन करूँग तो पहले थोड़ा सा इसको घोल लेता हूं अच्छे से सर्फ घोलने के बाद इसको टायर और रिम पे दोनों पे अपलाई करना है और अपलाई करने के बाद इसको ब्रस से अच्छे से रगड़ना है बहुत ज़ादा क्योंकि इस पे dust और grease, oil वगयरा जम जाता है जिस पे हमारा paint काम नहीं करेगा तो इसे हमें बहुत अच्छे से रगड़ना है बुरस से तो सबसे पहले मैं इसको रगड़ लेता हूँ जल्दी से पानी से दोने के बाद tire और rim को एक सुके कपड़े से साफ करना है ताकि हमारा tire जल्दी से जल्दी सूख जाए और हमारा tire पूरी तरीके से सूख गया है और मैंने ये white tape लिये जो के आपको किसी भी medical store से 30 रुपे में मिल जाएगी तो इस tape को मैं जो tire पे letters लिके होते हैं उसके उपर apply करूँगा तो सबसे पहले taping कर लेता हूँ taping करने के बाद एक razor blade से इसकी पूरी cutting करनी है जितने भी letters हैं तो जो पहले 3 letters मैंने cut कर दिये हैं तो मैं उसकी video record नहीं कर पाया हूँ तो आप आगे देख सकते हो मैं कैसे cut कर रहा हूँ और दोस्तो एक side की तो cutting पूरी हो चुकी है cut करने के बाद कुछ ऐसा लग रहा है और अब मैं दूसरी side की भी cutting कर लेता हूँ जल्दी से और दोस्तो tape cutting का काम तो complete हो चुका है और अब मैं कुछ paper news की मदद से इस पूरे tire को cover करने जा रहा हूँ तो सबसे पहले इस tire को cover कर लेते हैं और दोस्तो paper news को tape की मदद से कुछ इस तरीके से लगा लेना है क्योंकि जब हम spray paint करते हैं तो हमारा जो paint होता है वो थोड़ा दूर तक spray करता है तो उस पे car की body पर लगने का भी chances है तो इसलिए थोड़ा दूर तक paper news से cover कर देना है car की body को ताकि हमारा जो है paint car की body पर ना लगने paint करने से पहले bottle को थोड़ा सेख करना है उसके बाद paint करना है और दोस्तो first coat लगे को हमारे 15 mint हो चुकी है अब मैं इस पे second coat करने जा रहा हूँ और दोस्तो मेरा सारा काम complete हो चुका है और अब मैं इसको एक गंटा सूकने के लिए छोड़ देता हूँ और दोस्तो अब साम हो चुकी है लगबग 3 गंटे हो चुके हैं paint को और अब मैं जो इस पे paper news और taping वगरा की हुई है वो मैं उतार लेता हूँ जल्दी से और अब मैं चुकी है और दोस्तो इसके लावा आप कार में कोई और मोडिफिकेशन देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं मैं उस पे भी वीडियो बना दूँगा और ये वाली मोडिफिकेशन आपको कैसे लगी तो मुझे कमेंट करके बताना जरूर तो दोस्तो ये था एक टायर मोडिफिकेशन करने का एक आसान सा तरीका आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तो